नमस्कार, आप देख रही हैं next9news political byte और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। आपको बता दें कि WFI अध्यक्ष और बीजेपी सांसद बृजभूषण को लेकर के जो है बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि बृजभूषण की मुश्किलें अब और भी ज़्यादा बढ़ने वाली है, क्योंकि बृजभूषण को लेकर के जो है तमाम खिलाड़ियों ने अपना एक भयंकर मोर्चा जो है वो खोल रखा है और उस मोर्चा को रोकने का नाम अब तक खिलाड़ियों ने नहीं लिया है। आपको बता दें कि खिलाड़ियों की मांग है कि जो उनके साथ बुरा बर्ताव हो रहा है उसके खिलाफ जो है बड़ी से बड़ी कार्रवाई की जाए और बृजभूषण की गिरफ्तारी जल्द की जाए। और साथ में ये भी मांग है कि जो उनके पास अध्यक्ष पद है उस पर से भी उनका इस्तीफा जल्द से जल्द दिया जाए। आपको बता दें कि बीते दिन हमने देखा कि 18 फरवरी को अचानक से दिल्ली के जंतर मंतर पर तमाम जो खिलाड़ी है, जिनमें बड़े-बड़े नाम, चाहे वो bajrangpuniya का नाम हो, साक्षी मलिक का नाम हो, ऐसे तमाम नाम जो है वो वहाँ पर पहुंचे और उन्होंने प्रदर्शन किया। खिलाड़ियों के एक बड़े जमावड़े का ये प्रदर्शन देख करके जो है पूरा का पूरा सिर्फ दिल्ली ही नहीं हिला, पूरे देश के अंदर ये चर्चा तेज हो गई कि क्या हमारे खिलाड़ी सुरक्षित नहीं हैं, क्या देश के लिए जो गोल्ड मेडलिस्ट बन रही है, जिन्होंने सिल्वर कमाया है, क्या वो सबके सब जो है असुरक्षित है, क्योंकि उनके ऊपर जो अध्यक्ष बैठे हैं वो उनके साथ यौन शोषण करते हैं। ये मामला जो है बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर जो है अफरा-तफरी के साथ सामने निकल करके आया, जिसके बाद हर किसी ने बृजभूषण से इस्तीफे की मांग की, लेकिन उसके ऊपर डटे हुए नजर आए बृजभूषण। आपको बता दें कि उन्होंने कहा कि जब तक आरोप सिद्ध नहीं हो जाता मैं इस्तीफा नहीं दूंगा। अब इन सबके बीच में जो है WFI ने अपनी तरफ से छह समिति का गठन किया और गठन करने के बाद जो है पूरे मामले पर कार्रवाई शुरू की, लेकिन अभी तक इस मामले को लेकर के जो है एक पुख्ता कार्रवाई जिससे कि संतुष्टि मिल जाए खिलाड़ियों को भी और brijbhushan sharan singh को भी, उनमें से कुछ भी ऐसा साफ नजर आता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन बृजभूषण की मुश्किलें इसलिए बढ़ती जा रही है क्योंकि यहाँ पर खिलाड़ियों ने अभी तक जो है इस पूरे मामले में किसी भी प्रकार की शांति नहीं धरी है। वो एक के बाद एक अपनी तरफ से हड़कंप मचा रहे हैं। फिलहाल आज के इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही, लेकिन इस रिपोर्ट को देखने के बाद अब आप लोगों को क्या लगता है कि आप बृजभूषण की गिरफ्तारी और इस्तीफा जल्द हो सकता है या फिर ये मामला यूं ही चलता रहेगा? ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए next9political byte.